तो good afternoon guys, welcome to our channel day trader for beginners DT4B। तो ट्रेडर आज मैं आपके साथ में बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक की बात करने वाला हूँ, Intraday Strategy की। अगर आपके पास में मार्जिन कम हो या ज़्यादा हो, कैसे अपने stocks को सेलेक्ट कर तो लिया, तो ट्रेड कैसे करेंगे, स्ट्रैटेजी कैसे, बहुत सिंपल स्ट्रैटेजी है ट्रेडर, ठीक है। आपको पैनिक होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सी सीरीज़ लेकर के आया हूँ, जिसके अंदर में आप अगर बिगनर हैं, प्रो हैं, कोई भी अगर आप कमाना चाहते हैं काफ़ी अच्छा, तो मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से ट्रेंड फॉलोइंग वीडियो लेकर के आया हूँ। इस ट्रेंड फॉलोइंग वीडियो में करना क्या है कि अपने को तीन इंडिकेटर का यूज़ करना है, ठीक है। बेसिकली मैं इंडिकेटर बेस वीडियो कोई बनाता नहीं हूँ, बट मेरे को किसी ने बोला सर अगर आप इंडिकेटर यूज़ करोगे तो कौन सा इंडिकेटर कौन से टाइम फ्रेम में यूज़ करना चाहोगे जिसकी वजह से आपको ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो ट्रेडर जब मैं बिगनर था तो ये स्ट्रैटेजी मैंने बनाई थी, और बेसिकली बनाई नहीं थी, बेसिकली मैंने इसे टेस्ट किया था, बैक टेस्टिंग किया था। इसमें मुझे almost trader almost and almost मैं अगर बात करूं ट्रेडर आपके साथ में, तो मेरे को almost and almost seven seven is to three का रेशियो मेरे को मिला इसके अंदर। मतलब सात दिन मुझे प्रॉफिट हुए और तीन दिन लॉस हुआ, और मैं समझ गया कि ये आपको सेवियर बना सकता है आपके पोर्टफोलियो के, ठीक है। तो क्या करना है आपको, सबसे पहले ट्रेंड इंडिकेटर्स यूज करने हैं। ट्रेंड इंडिकेटर बेसिकली, आप बेसिकली कोई भी नाम लीजिए, अपने इंडिकेटर यूज कीजिए, ठीक है। उसके बाद में आपको टाइम फ्रेम यूज करना है ट्रेडर 15 मिनट्स। 15 मिनट ट्रेडर यूज करने के बाद में आपको दो मूविंग एवरेज यूज करने हैं, वो भी एक्सपोनेंशियल वाले, ठीक है। एक एक्सपोनेंशियल होगा तीन का, उसे रेड कलर दे देना थोड़ा सा सेलिंग साइड के लिए। एक मूविंग एवरेज होगा ट्रेडर ग्रीन के लेकर के 15 का, आप यूज करना, जैसे आप प्लॉट करोगे तो आपको ये नाइन नाइन मिलेंगे, इसे चेंज करके थ्री एंड फिफ्टीन कर लेना और टाइम और चेंज कर लेना, ठीक है। जैसे ही हो जाए उसके बाद में आपको MACD और RSI को क्या बोलते हैं, चेंज करना है। मतलब MACD default रखना, जैसा मिल गया वैसा डाल देना, ऊपर लिखना इंडिकेटर में MACD और क्लिक करना, आपको जैसे यहाँ आ जाएगा MACD, नीचे जाओगे MACD आ गया, MACD पे क्लिक करोगे तो आ गया। और ये डिफॉल्ट रहने देना, मैंने कुछ चीज़ नहीं छेड़ी, आप देख सकते हो कुछ चीज़ भी नहीं छेड़ी है, स्टाइल है नीचे एंड एवरीथिंग मैंने ये यही रखा है। uh, मैं इसे हिस्टोग्राम हटा देता हूँ, मैं बेसिकली हिस्टोग्राम यूज़ करता नहीं हूँ ट्रेडर, सिंपल। और यहाँ मैं एक लाइन बना देंगे अपनी, middle of this session zero पे अपनी एक लाइन बना देते हैं, ठीक है। एक लाइन बना दी और वो ब्लैक से बना देता हूँ मैं लाइन, और थोड़ा सा इसे बड़ा कर देता हूँ, ठीक है ट्रेडर। इस चीज़ को समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से आपको, राइट। चलो ठीक है, ये भी चीज़ आपको समझ में आ गई। फिर RSI को आपको प्लॉट करना है, ऐसे इंडिकेटर पे जाना है, स्क्रॉल नीचे करना है, अल्फाबेटिकली are जब नंबर पे आता है या यह था रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडिकेटर और index call to be RSI. इसे डिफॉल्ट रहने देना, बट इसमें सिर्फ चेंज कर लेना प्राइस को लेकर के 60-40 का, ठीक है। सिर्फ ये, क्योंकि ये 70-30 के रेशियो में आएंगे, आप 60-40 पे रखना अच्छा लगेगा आपको। अब रूल नंबर 1, जब मूविंग एवरेज 15 मतलब ग्रीन वाली लाइन रेड वाली लाइन को नीचे से काटेगी, पहले आपको ये देखना है। सबसे पहले अपने फाइंड आउट करते हैं टाइम फ्रेम 13, ठीक है। फर्स्ट ऑफ जून से स्टार्ट करते हैं, पहले नीचे से काटेगा, तो मतलब हम सिर्फ बाइंग साइड का सोच रहे हैं अभी, ठीक है, सेल साइड का नहीं देख रहे। नीचे से काटा, यू सी दैट ट्रेडर, मैं आपको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ये लेवल आपको, ठीक है। आपका टारगेट 1% और 2% हो, हमें उससे मतलब नहीं है आपको, ठीक है। यहाँ से कटा ट्रेडर, ठीक है, यहाँ से कटा। और याद रखना ये स्विंग ट्रेड के लिए भी आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाला है। अगर आप 15 मिनट्स कैंडल से एक पैटर्न भी यूज़ करते हो तो आप अगले दिन के लिए भी आप इसे होल्ड करके रख सकते हो। अब मैं बताता कैसे ये कट डाउन हुआ ट्रेडर, आपको यहाँ कंफर्मेशन मिल चुकी है अपने को। अब क्या करना है ट्रेडर, सिर्फ बाय करना है। क्या करना है ट्रेडर, सिर्फ बाय करना है। हमें यहाँ एंट्री मिल चुकी है बाय साइड की, यू सी दैट, अपने को एंट्री मिल चुकी है बाय साइड की। बट अगर ट्रेडर आप नीचे देखेंगे तो आपको MACD के अंदर में भी क्या बोलते हैं कट डाउन मिल चुका है लाइन के नीचे से। यू सी दैट, लाइन के नीचे से कट मिला है, तो ये और ये परफेक्ट हुआ। अब आपको वेट करना है ट्रेडर आपके इस वाले लेवल पे, मतलब जब MACD तो चलो ठीक है, RSI जब 60 के लेवल से ऊपर आएगा आपको जब ट्रेड लेना है। तो अपने ने ट्रेड कब लिया trader, almost and almost trader इस कट पे लिया। यहाँ मुझे मतलब 8 जून 2020 को दो बज के पैंतालीस मिनट पे मुझे ट्रेड मिला, पर मैंने वेट किया दूसरे इंडिकेटर का जो मुझे तीन बज के पंद्रह मिनट पे इंडिकेशन देता है, जबकि दे-, दिन हो गया ख़त्म। अगले दिन RSI ने भी इंडिकेशन दे दी, तो आपका टारगेट क्या है क्या नहीं मैं आपको अभी बता देता हूँ ट्रेडर। इस लेवल पे आप बाय करेंगे, ये देखिए ट्रेडर, इस लेवल पे बाय करेंगे और अपने क्या बोलते हैं मूविंग एवरेज इसी लेवल के नीचे आप क्या बोलते हैं जो आपका मूविंग एवरेज होगा ऑलमोस्ट आप 15 मूविंग एवरेज को अपना सपोर्ट बना करके चलेंगे ट्रेडर, राइट। तो इसे मैं थोड़ा सा डार्क कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है। ये आपकी एंट्री होगी। तो ट्रेडर आपने एंट्री ली छः सौ रुपये से एंट्री ली, ठीक है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ से एंट्री ली, सिक्स हंड्रेड से एंट्री ली इंटू टू परसेंट का रेट बारह रुपये के हिसाब से बनता है, तो बारह रुपये का टारगेट ऑलमोस्ट आपका इधर था, आपने दो परसेंट का टारगेट बहुत इजीली अचीव कर लिया, इजी हो गया, बहुत इजी। दिन में अगर एक एंट्री मिल जाए, एक स्विंग ट्रेड में एंट्री मिल जाए, तो प्रेफर करना उसे रिट्रेस्ट करने के लिए, मतलब थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए आप उसे थोड़ा सा वेट करना, राइट ट्रेडर। मैं रिमूव कर देता हूँ सारी की सारी ड्राइंग्स, ठीक है, ये हो गया, समझ गए। अब सॉरी मेरे को यहाँ लिख लाइन बनानी पड़ेगी।
एक और लाइन बना लेते हैं, ठीक है। ये तो था बाइंग साइड में, ठीक है। अगर उस दिन आपको एक शेयर में एंट्री मिल जाती तो पूरे दिन आपको कोई एंट्री नहीं लेनी है। क्या नहीं लेनी है? पूरे दिन में आपको कोई एंट्री नहीं लेनी है, ठीक है ट्रेडर। मेरे ख्याल से अब आपको मेरी बातें अच्छे से समझ में आने लग गई हैं और आपको अच्छे से आ, मैं अच्छा अच्छे बहुत ही अच्छी तरीके से समझा चुका हूँ इस चीज़ को, तो मेरे ख्याल से आपको इस चीज़ के अंदर में आपको लॉस नहीं होगा, ठीक है। आपने ने बाय क्यों किया क्यों नहीं किया मैं बता तो रहा हूँ। नीचे से अपना कट डाउन हो चुका है, अभी ऊपर जाएगा तो लग सकता है कि अपने को बाय साइड, तो RSI से लेना है अपने को। कट तो पहले इधर देखना है, कट मिला ऊपर से कट मिला trader, you see that cut मिला, पहले कट मिल चुका है, पहले कट आपको इधर देखना है, कट मिला आपका, कट मिला इधर देखो ट्रेडर, कट मिला इस लेवल पे आपको, कट आपको पहले मिल चुका है, ऑलमोस्ट मिल चुका है trader, you see that right. But trader अपने को एंट्री कहाँ लेनी थी, 40 के लेवल के नीचे एंट्री लेनी थी। यहाँ तो ट्रेडर गया ही नहीं, ट्रेडर यहाँ तो शेयर गया ही नहीं, you see that, यहाँ तो ट्रेडर ठीक है, यहाँ तो ट्रेडर गया ही नहीं, नीचे गया ही नहीं। यहाँ अपने एंट्री यहाँ से कंफर्मेशन सेकंड दूसरे इंडिकेटर से मिल गया, तीसरे इंडिकेटर से यहाँ मिलता है, यहाँ आप एंट्री लेते तो आप तबाह तो वैसे ही हो चुके हो। तो लाइन क्रॉस होने के बाद ही एंट्री लेना आपको, ठीक है। तो मैं आपको ट्रेडर दूसरा शेयर दिखाता हूँ, कोई अगर मेरे उसमें पोर्टफोलियो में कोई शेयर होगा तो ट्रेडर मैं आपको वो दिखाता हूँ। आपको कोटक महिंद्रा बैंक दिखाता हूँ ट्रेडर, राइट। तो कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर में कोटक महिंद्रा बैंक रख लेते हैं, ठीक है। तो ट्रेडर मैंने कोटक महिंद्रा बैंक को रख लिया है। कोटक महिंद्रा बैंक में देखते हैं, अपने को सिर्फ बाइंग एंट्री देखनी है, सेल एंट्री देखनी है, वो अपने पे डिपेंड करता है कि अपने को बाय करना है सेल करना है, वो कंफर्मेशन पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो अब कंफर्मेशन देखना है, सपोज करो अपने को यहाँ से बाय, देखो कितना स्ट्रॉन्ग बाय सिग्नल मिला, बाय सिग्नल मिला ट्रेडर, ऊपर से नीचे आया और देन नीचे काट दिया, काटने के बाद यहाँ सिग्नल मिला, यहीं से नीचे सिग्नल मिल गया, यहीं से कट डाउन हो गया। तो ये सबसे बेस्ट एंट्री होती है ट्रेडर, कट डाउन हुआ, आपको एंट्री मिल चुकी थी। बट ट्रेडर मैं आपको ये चीज़ बोलूँगा कि अगर आपको MACD में और भी अच्छी तरीके से मास्टरी करनी है अच्छी तरीके से, तो आप वेट कीजिए एटलीस्ट एंड एटलीस्ट उस लेवल को ब्रेकआउट करने के लिए, कम से कम इस लेवल को एटलीस्ट फोर फाइव के लेवल के नीचे ही कट डाउन हो तो ही अच्छा लगता है, ठीक है। फिर MACD में ऊपर से कट डाउन हुआ, जब तक यहाँ कट डाउन नहीं होगा तो आपको यहाँ नीचे कट डाउन देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से कट डाउन हुआ trader, you see that sell side अच्छा खासा सेल साइड देखने को मिला, कट हुआ ऊपर से, सेम जगह से कट डाउन यहाँ भी मिला आपको, फिर सेम जगह से आपको अगली कैंडल पे यहाँ कट डाउन मिला, नीचे काफ़ी ज़्यादा नीचे कट डाउन मिला, काफ़ी ज़्यादा कट डाउन मिला, यहाँ जाकर के आपको मिल सकता था तो यहाँ एक और कट डाउन मिला, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो कट डाउन मिल गया आपको, नीचे की साइड चला गया और आपने एक दो तीन, ठीक है, आपको इसी कैंडल के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा के आप अपना ट्रेड ले सकते थे, ठीक है। आपको इस चीज़ से समझ में आ गया। चलो एक और stock ले लेता हूँ, उसके बाद मेरे ख्याल से आपको समझ में आ जाएगा। लुपिन, लुपिन आपके आज के टाइम पे काफ़ी अच्छा चल रहा है आपके लिए, राइट ट्रेडर।
तो लुपिन ले लिया है ट्रेडर मैंने, ठीक है, आपके सामने लुपिन को मैंने ले लिया है। लुपिन को मैं इधर जीरो पे रख देता हूँ बॉटम लाइन को। तो ट्रेडर आपको देखो लुपिन का आप सिर्फ कट डाउन देखो, जब कट होता है ऊपर से मूविंग एवरेज देखो, ये देखो ये किस तरीके का मार्केट है, चॉपी मार्केट है। इस तरीके के मार्केट में ये चीज़ें काम नहीं चलती हैं और कभी भी चलेगी भी नहीं, ठीक है। तो आपको सिर्फ अपने फ्रेश मार्केट में एंट्री लेनी है, ठीक है। देखिए अब यहाँ सुबह सुबह ही मार्केट में नौ पंद्रह पे कट डाउन मिला, नीचे से कट डाउन मिल गया, इधर से आपको एक वो मिल गई कंफर्मेशन, एक दिन पहले आपको कंफर्मेशन मिल चुकी है, तो ये आपका परफेक्ट ट्रेड है। पहली कैंडल पे लो आठ सौ इकतीस से लिया, सोलह पॉइंट का टारगेट, एट सिक्सटी वन से सोलह पॉइंट का टारगेट होता है ऑलमोस्ट एंड ऑलमोस्ट, मेरी अगर मैथ गलत नहीं है तो सेवेंटी सिक्स तक अपना शेयर जाना चाहिए। तो सेवेंटी वन तक ट्रेड ट्रेड गया टेन पॉइंट्स तक का। और पूरे दिन में अगर आप बात भी करो तो एक स्विंग ट्रेड में आपको अपना टू परसेंट का रिटर्न काफ़ी ईजीली मिल जाता है ट्रेडर, राइट, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से बाय और सेल साइड हर एक एंट्री में दिखा दिया आपको। इस चीज़ को यूज़ करो, मजाक नहीं कर रहा, आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होगा, ठीक है। बट उसके लिए आपको अपने रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे। अपने वॉच लिस्ट में जैसे कि मैंने डाल रखे हैं, आप कॉपी कर सकते हो। मैंने कोई देखो मैं मेरा कोई stocks stock सिलेक्शन का कोई ऐसा ऐसा कोई आइडिया नहीं रहता कि कैसे मैं सेलेक्ट करता हूँ कैसे नहीं करता हूँ। न्यूज़ आ गई तो वैसे कर लिया, न्यूज़ नहीं आई तो मैं नहीं करता हूँ, इंडिकेटर यूज़, ऐसा कुछ नहीं होता। आप stock सिलेक्शन कोई भी नहीं बता सकता कैसे करते हैं। आप अपनी स्ट्रैटेजी पे रहिए, जिस स्ट्रैटेजी में जिस stock में स्ट्रैटेजी काम कर जाए उस stock को एक बार चेक कर लो दिन में, अगर मिल गए तो ठीक, नहीं मिली तो भाई ठीक है, जयराम जी की दूसरे शेयर में देख लो, आपको उसमें एंट्री मिल जाएगी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ट्रेडर आपको अच्छा खासा आपको पता चल गया होगा। तो फाइनली ट्रेडर अपना चैनल है DT4B, तो उसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और आपको समझ में नहीं आया तो आपको आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं, तो अपकमिंग वीडियोस के लिए मैं अंदर उसे समझा भी दूंगा, ठीक है। तो और आपके कमेंट्स को भी मैं बहुत ईजीली रिवर्ट भी करूँगा, ठीक है ट्रेडर। तो thank you so much trader for giving us support, and thank you uh, for watching this video, and don't forget to subscribe our channel Day Trader for Beginners DT4B. Thank you so much trader.